हेलो अस्सलाम वालेकुम Pakistan, this is Anti from Pakistan Strategic Forum. आज का हमारा टॉपिक है कि क्या Pakistan एयरफोर्स को शेंग यांग एफ सी थर्टी वन, जिसको Gyrfalcon या जे थर्टी फाइव भी कहा जाता है, वो फ्लीट में शामिल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बहुत से लोग सोशल मीडिया के ऊपर ये बातचीत कर रहे थे कि Pakistan एयरफोर्स को एक 5th generation fighter जो है वो एफ सी थर्टी वन लेना चाहिए, जिसको जे थर्टी फाइव भी कहते हैं। तो हमने कहा थोड़ी सी इस कंफ्यूजन को दूर कर देते हैं। वीडियो की तरफ जाने से पहले हम अपने तमाम नाज़रीन से रिक्वेस्ट करते हैं कि काइंडली हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का आइकन दबाना मत भूलें। जिस तरह के रिसेंटली एफ सी थर्टी वन या जिसको जे थर्टी फाइव भी कहा जाता है, उसकी जो तस्वीरें थी फाइनल प्रोटोटाइप की, वो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हुई। तो बहुत से लोगों ने ये बात कहनी शुरू कर दी कि Pakistan एयरफोर्स को ये जो पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट है इसको खरीदना चाहिए, इसको as a 5th generation fighter जो है वो Pakistan एयरफोर्स के अंदर शामिल करना चाहिए। यहाँ पे मैं ये बात बता दूं कि ये जो पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट है एफ सी थर्टी वन या जे थर्टी फाइव, ये aircraft carrier based fighter aircraft है। और जिस तरह के हम सबको पता है कि Pakistan नेवी के पास एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं है, तो अगर आपके पास एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं है तो इस जहाज का नेवल रोल के अंदर, इसको सी रोल भी कहते हैं, उसमें कोई इतना खास फायदा नहीं है। अब बहुत से लोग ये बात करेंगे कि Pakistan नेवी जो है वो क्यों एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं परचेज करती, क्यों ऑपरेट नहीं करती। तो उसके लिए हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक जो है आपको ऊपर भी पॉपअप हो रहा होगा और हम कमेंट सेक्शन में नीचे भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल देंगे। तो वहां से आप देख सकते हैं, हमने वहां पे कुछ फैक्चुअल चीजें बताई हैं जिसकी वजह से Pakistan नेवी जो है वो एयरक्राफ्ट कैरियर जो है वो ऑपरेट नहीं करती है। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि क्या Pakistan नेवी को एक डेडिकेटेड फाइटर एयरक्राफ्ट की नेवल रोल के अंदर जरूरत है। यहाँ पे ये बात पता चलूं कि अभी जो इस वक्त एयर टू सी रोल्स हैं, जिनको sea specific roles, sea striking roles कहते हैं या सी स्ट्राइक रोल्स होते हैं, उसके अंदर जे एफ सेवनटीन थंडर और मिराजेस यूज करती है। ताहम आहिस्ता आहिस्ता मिराजेस जो हैं वहां से रिप्लेस किए जा रहे हैं और जे एफ सेवनटीन थंडर को ये जिम्मेदारी दी जा रही है। जिस तरह कि हम सबको पता है कि जे एफ सेवनटीन थंडर जो है वो सी एट ओ टू और C M four hundred A K G जो है वो मिसाइल्स यूज करता है एयर टू सी रोल के लिए। मिराजेस चूंकि आहिस्ता आहिस्ता रिप्लेस हो रहे हैं एयर टू सी रोल से, तो उसकी जो कमी है या उसकी जो रिप्लेसमेंट है वो जे एफ सेवनटीन थंडर कर रहा है। यहाँ पे ये बात बताना बहुत जरूरी है कि Pakistan नेवी के पास या जो Pakistan नेवी का नेवल एयर आर्म है उसके पास डेडिकेटेड फाइटर फ्लीट नहीं है, लेकिन फ्यूचर के अंदर Pakistan नेवी को डेडिकेटेड फाइटर फ्लीट बनाना पड़ेगा क्योंकि Pakistan एयरफोर्स के ऊपर बहुत ज्यादा जिम्मेदारी आ जाती है इस पर्टिकुलर रोल को निभाने के लिए। और हम देख रहे हैं कि इंडिया जो है वो अब F A eighteen super hornet भी लेने जा रहा है अपनी नेवी के लिए, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि फ्यूचर के अंदर Pakistan नेवल एयर आर्म जो है उसके अंदर एक या दो डेडिकेटेड फाइटर स्क्वाड्रन्स जो हैं वो रेस किए जा सकते हैं। ताहम इसके ऊपर अभी कोई भी ऑफिशियल खबर मौजूद नहीं है। ताहम ये रिकमेंडेशन जरूर है डिफेंस कम्युनिटी की तरफ से कि Pakistan नेवी का एक डेडिकेटेड नेवल फाइटर एयरक्राफ्ट का फ्लीट होना चाहिए, जिसके अंदर एक या दो स्क्वाड्रन भी अगर आ जाएं डेडिकेटेड जो नेवी के लिए हो सिर्फ, तो वो जो है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत करेगा Pakistan नेवल एयर आर्म को। आज के लिए बस इतना ही। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। This is Anti signing off. Pakistan जिंदाबाद।